दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं FanCode E C S T ten series के जो अगला मुकाबला होने वाला है आज N F C C versus C Y M के दरमियान में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करेंगे और आपको बताएंगे कि एन एफ सी सी और सी वाई एम के टीम ने अभी तक इस सीरीज के कितने मैचेस खेले हैं, कितने मैचेस वॉन करा है, कितने मैचेस लॉस करते हुए आ रहे हैं दोस्तों, और इस सीरीज के खेले गए मैचेस में कौन से खिलाड़ी ऐसे हैं जो लगातार ओपन करते हुए दिख रहे हैं, कौन से खिलाड़ी आपको फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए नजर आएंगे। दोस्तों, जितने भी प्लेयर्स हैं सारे प्लेयर्स का मैं बैटिंग ऑर्डर आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि कौन से बॉलर यहां पे आपको कंप्लीट दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे, कौन से बॉलर आपको एक ओवर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, कैप्टनसी के लिए किसको लेना सही रहेगा, वाइस कैप्टनसी के लिए किसको आप ट्राई कर सकते हैं। सारे खिलाड़ियों का बेस्ट इंफॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो के अंदर प्रोवाइड करने वाला हूं। तो दोस्तों, अगर आप इस मैच में एक बेहतरीन टीम तैयार करना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखना, ताकि इस मैच से रिलेटेड आपको सारे इंपॉर्टेंट जानकारी मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पे आप क्लिक कर दें। फिर यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है इस पे क्लिक करने के बाद ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी आप लोग सेलेक्ट कर लेना। देखो, इससे क्या होगा ना कि अगला वीडियो मैं जैसे अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। दोस्तों, अगर स्टेट्स पसंद आते हैं तो वीडियो को एक लाइक भी जरूर कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक से हमें काफी मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। तो एक लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करें। और सबसे जरूरी बात है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले। देखो, यहां पे ना आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा, जैसे दोस्तों यहां पे आप क्लिक करोगे हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने आ जाएगा। इसमें दोस्तों अगर आप देखेंगे तो छत्तीस हजार से भी अधिक यूजर ने ज्वाइन कर लिया है, तो आपको भी जल्दी से ज्वाइन कर लेना चाहिए दोस्तों। इसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में मिल जाएगा। मैंने दो जगह आपको लिंक शेयर कर दिया है, कहीं पर भी क्लिक करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ईजी आप ज्वाइन कर सकते हैं। I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। तो चलिए दोस्तों, हम लोग स्टेट्स की ओर आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले दोस्तों शुरुआत करेंगे हम लोग यहाँ पे मैच वेन्यू से। दोस्तों इस सीरीज के सारे मैचेस एक ही ग्राउंड पे हो रहे हैं और यहाँ का अगर आप पिच देखोगे दोस्तों, बैटिंग फ्रेंडली पिच रहा है, बैट्समैन को काफी बढ़िया सपोर्ट मिला है। पूरे सीरीज में अगर आप देखोगे बैट्समैन ने काफी बढ़िया दोस्तों यहाँ पे स्कोर करा है। अगर एनएफसीसी की टीम की बात करेंगे तो एनएफसीसी की टीम ने पूरी सीरीज में अभी तक अट्ठारह मैचेस खेले हैं, जिसमें से पांच मैचेस वन करा है, तेरह मैचेस लॉस करते हुए दिखे हैं दोस्तों। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे नंबर ऑफ मैचेस, यहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ मैचेस यहाँ पे लॉस करा है दोस्तों इस टीम ने। और यहाँ पे अगर बात करेंगे सीवाईएम के टीम के बारे में तो सीवाईएम के टीम ने तेईस मैचेस खेले, जिसमें से इक्कीस मैचेस वन कराया और मात्र दो मैचेस लॉस किया है। यानी एक चीज तो यहां पे साफ है कि सीवाईएम के टीम जो है काफी बढ़िया स्ट्रांग टीम है दोस्तों एनएफसीसी के मुकाबले, और इस टीम के जीतने की भी काफी ज्यादा चांसेस है। इस टीम से अगर आप चाहें तो मैक्सिमम खिलाड़ियों को अपने टीम में आप ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे जानते हैं दोस्तों कि इस सीरीज के खेले गए अट्ठारह मैचेस में कौन से खिलाड़ी किस ऑर्डर पर खेलते हुए नजर आए हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे अलवे चौधरी के बारे में बात करेंगे, जो राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे दोस्तों। यहाँ पे राइट आर्म फास्टर बॉलर भी है। पूरे सीरीज में अट्ठारह मैचेस अभी तक इस टीम ने, इस टीम की तरफ से अट्ठारह मैचेस खेले हैं, मात्र सिक्सटी टू रन बना के एक विकेट निकाले हैं। देखो इनको ना हम लोग फिलहाल ड्रॉप करेंगे क्योंकि इनसे भी बेटर आपको खिलाड़ी आगे मिलेंगे। कमरुल अहमद की बात करेंगे तो ये भी ग्यारह मैच खेले, एक सौ चार, एक सौ चौदह रन स्कोर कराया दोस्तों, इनको भी ड्रॉप करते हुए चलेंगे। हालांकि यहाँ पे टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करते हुए जरूर नजर आए थे दोस्तों, दोनों के दोनों खिलाड़ी के खेलने के भी काफी कम चांसेस रहेंगे इस मैच में। बाकी प्रवेश इमा की बात करेंगे, राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे दोस्तों। यहाँ पे इन्होंने ओपन करते हुए अट्ठारह मैचेस अभी तक पूरे सीरीज में खेले हैं, दो सौ सात रन स्कोर बना के पांच विकेट निकाले हैं। ये भी एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा, अगर आप इनको भी ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, जो बैटिंग के साथ साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए दिख जाएंगे। लेकिन हाँ, हर एक मैच में बॉलिंग नहीं कर रहा है, किसी किसी मैच में इनको एक ओवर दिया जा रहा है, किसी किसी मैच में इनको एक ओवर बॉलिंग भी नहीं मिल रहा है, ये चीज थोड़ा ध्यान रखना। बाकी बाकी अब्दुल तमसिन की बात करें तो ये भी बहुत ही सुपर खिलाड़ी रहने वाले हैं, जो कि पूरे सीरीज में अभी तक चौदह मैचेस खेले हैं, चार सौ पच्चीस रन स्कोर करा है, पांच विकेट निकाले, दो बार तक कंप्लीट गेंदबाजी कराया दोस्तों। जितने भी मैचेस बॉलिंग करा है ये दो बार गेंदबाजी करा है, या फिर कुछ मैच में ऐसा भी गया है जिनको बॉलिंग नहीं दिया गया है। इनको आप एज ए बैट्समैन ही ट्राई करना, अगर यहाँ पे बॉलिंग से पॉइंट्स देते हैं तो ये हमारे लिए प्लस पॉइंट रहेगा, आप इनको ट्राई कर सकते हो दोस्तों। बाकी अनिरुल इस्लाम की बात करेंगे, ये भी राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए देखेंगे दोस्तों। यहाँ पे चार मैचेस अभी फोर्थ राउंड पे खेलते हुए दिखेंगे, सेकंड राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए कभी नजर आते हैं, कभी फोर्थ राउंड पे बल्लेबाजी करते हैं। तेरह मैचेस पूरी सीरीज में खेला है, तैंतीस रन स्कोर करते हुए सात विकेट इन्होंने निकाले हैं। ये एक अच्छा ऑप्शन रहने वाला है, इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं, जो बैटिंग आपको कम लेकिन बॉलिंग बहुत ही शानदार करते हुए दिखेंगे। वहीं अबुल खैर की बात करें, राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे दोस्तों। यहाँ पे राइट मीडियम बॉलर भी है, सेकंड राउंड पे खेलते हुए दो रन बना के एक विकेट पहले मैच में, फिर तीन रन बनाए थे, इसमें कोई विकेट नहीं मिला, फिर इक्कीस रन बनाए थे, यहाँ पे भी कोई विकेट इनको नहीं मिला है। मुन्ना रहमान की बात करें, राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, थर्ड डाउन का खिलाड़ी है, पूरे सीरीज में अट्ठारह मैचेस खेले हैं, दो ओवर तक गेंदबाजी करा है, एक सौ उन्नीस रन स्कोर करा है, सात विकेट इन्होंने निकाले हैं दोस्तों। ये एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। हालांकि बॉलिंग की बात करेंगे दोस्तों, बॉलिंग भी कर रहे हैं, दो ओवर तक कंप्लीट गेंदबाजी कर रहे हैं, सात विकेट ही निकाला हो, लेकिन बल्लेबाजी बहुत ही शानदार करते हुए दिखेंगे, आप एज ए बैट्समैन को ट्राई कर सकते हैं। वहीं जबराज मॉडल की बात करेंगे तो ये भी राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, ऑफ स्पिनर भी है, कभी फोर्थ राउंड पे खेलते हैं, कभी छह नंबर पे बल्लेबाजी करते हैं। पूरे सीरीज में बारह मैचेस अभी तक खेले, एक सौ छब्बीस रन उन्होंने स्कोर करा है। नौरी चौधरी जो कि यहाँ पे अगर आप देखोगे, नौरी चौधरी जो कि लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आते हैं दोस्तों, सोलह मैचेस पूरे टूर्नामेंट में अभी तक खेले हैं, जिसमें से यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कई मैच में इनको बल्लेबाजी करने का मौका ही नहीं दिया गया है। रीजन आप देख सकते हो, यहाँ पे कई मैच में फ्लॉप रहे थे, एक रन, नौ रन, सात रन बनाए, इस वजह से इनको टीम में स्क्वाड में तो था लेकिन इनको बल्लेबाजी करने का मौका नहीं दिया गया है। इसको हम लोग भी ड्रॉप करेंगे, कुछ खास स्टेट्स नहीं। सौरभ अहमद की बात करेंगे, सोलह मैच खेले, छह विकेट निकाले, दो ओवर तक कंप्लीट गेंदबाजी करेंगे। नीम खान की बात करें, राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, ग्यारह मैच खेले हैं, आठ विकेट निकाले, आपको दो ओवर तक कंप्लीट गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। अगर आप इनको ट्राई करना चाहते हैं तो एज ए बॉलर ट्राई कर सकते हो। रमजान हसन की बात करेंगे दोस्तों, ये आपको लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, कई मैचेस खेले इन्होंने, लेकिन सारे मैच में अगर आप देखोगे तो बहुत ही बेकार परफॉर्मेंस रहा है, तो इनको भी ड्रॉप करेंगे। सैकत अल्टामिन की बात करेंगे दोस्तों तो इनका भी स्टेट्स आपके सामने है, जो कि चौदह मैच में बारह या विकेट निकाले हैं, ये आपको एक से दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। अच्छे गेंदबाज है, कंप्लीट ओवर बॉलिंग करते हैं, कभी एक ओवर डाल रहे हैं, कभी दो ओवर डाल रहे हैं, लेकिन गेंदबाजी इस प्रकार करा है चौदह मैच में बारह विकेट। उम्मीद करते हैं कि इस मैच में आपको कंप्लीट ओवर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे।
कमरान अहमद की बात करेंगे, ये भी राइट हैंडेड बैटिंग बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, ऑफ स्पिनर है, पंद्रह मैचेस खेले हैं, छिहत्तर रन स्कोर करा है, तीन विकेट निकाले दोस्तों। ये भी दो बार कंप्लीट गेंदबाजी करेंगे, इनको भी अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं, जो बहुत अच्छे खासे गेंदबाज है। सईदुर चौधरी की बात करेंगे, ये भी राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आते हैं, पूरे सीरीज में कुछ खास अभी तक रहा नहीं इनका स्टेट्स, इनको ड्रॉप करेंगे दोस्तों। सजीव की बात करेंगे तो ये पहले मैच फ्लॉप रहे, फिर यहाँ पे दो रन बना के तीन विकेट निकाले, ज्यादा मैचेस खेले नहीं है, लेकिन यहाँ पे बॉलिंग कंप्लीट बहुत ही शानदार करते हुए नजर आए, दो ही मैच खेला है लेकिन तीन विकेट लास्ट में जो निकालते हुए आ रहे हैं। वही अबू साकुर की बात करेंगे दोस्तों, इनका स्टेट्स कुछ खास है, नए खिलाड़ी इनको ड्रॉप करते हुए चलेंगे। तो ये जो जानकारी है ना, ये आप देख रहे हैं यहाँ पे दोस्तों एनएफसीसी का स्टेट्स। लेकिन सीवाईएम की बात करेंगे तो सीवाईएम के टीम ने दोस्तों यहाँ पे जो ओपन करते हुए नजर आएंगे इस टीम की तरफ से, जो ओपनर बल्लेबाज हैं दोस्तों यहाँ पे जिसन सरवार, जो कि कई मैच में ओपन करा है दोस्तों ये, और बारह मैचेस पूरे सीरीज में खेला अभी तक एक सौ सतहत्तर रन स्कोर करा है। हालांकि कई मैच बंदा फ्लॉप रहा है, इस वजह से इनको हम लोग ड्रॉप करेंगे। वही हमजा रहमान की बात करेंगे ना, ये लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे दोस्तों, यहाँ पे पांच मैचेस खेले हैं, पचास रन स्कोर करा है, इनको भी ड्रॉप करेंगे, इनका स्टेट्स कुछ खास रहा नहीं है। मेहरान खान जो कि बहुत ही शानदार बल्लेबाज है और इनको आप कैप्टनसी के लिए भी ले सकते हैं, इनको पिक जरूर करना बहुत ही सेफ रहेगा दोस्तों। फर्स्ट उनका खिलाड़ी है, बाईस मैचेस अभी तक पूरे टूर्नामेंट में इन्होंने खेला है, पांच सौ बत्तीस रन स्कोर करते हुए तीन विकेट निकाले हैं। देखो बॉलिंग कंफर्म नहीं है क्योंकि किसी मैच में बॉलिंग करते हैं कभी नहीं करते हैं, लेकिन एज ए बैट्समैन जरूर ट्राई करना, जो फर्स्ट राउंड पे आपको खेलते हुए दिख जाएंगे। बाकी गुरसेवक सिंह की बात करेंगे, ये भी बहुत ही हार्ड हिटर बल्लेबाज है, इनको भी अपने टीम में जरूर ट्राई करना, कैप्टनसी के लिए भी लेते हुए चलेंगे हम लोग। सेकंड राउंड का बल्लेबाज है, बाईस मैचेस खेले अभी तक पूरे सीरीज में, चार सौ चौवालीस रन स्कोर करते हुए यहाँ पे ग्यारह विकेट अपने नाम की हैं। ये भी बहुत अच्छा पिक रहने वाला है, दो ओवर तक कंप्लीट गेंदबाजी करेंगे तो इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं, जो बैटिंग के साथ साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे। गुरदीप शर्मा की बात करेंगे, राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, सत्रह मैचेस खेले, पैंतीस रन स्कोर करते हुए तेरह विकेट अपने नाम की हैं। ये आपको कंप्लीट दो ओवर तक गेंदबाजी करेंगे दोस्तों, और यहाँ पे गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी हालांकि थोड़ा लेट जरूर करते हैं, लेकिन आप एज ए बॉलर ही ट्राई करना, जो टीम के मेन गेंदबाज है, और कई मैचेस में डेथ ओवर पर भी इन्होंने बॉलिंग करा है। Waqar Ali right handed batting करते हैं, तेईस मैच खेले हैं, ग्यारह रन स्कोर करते हुए बीस विकेट अपने नाम की हैं, बहुत ही शानदार विकेट टेकर बॉलर है, डेथ डेथ ओवर भी बॉलिंग करते हुए नजर आते हैं। सेम लखविंदर सिंह की बात करेंगे, छत्तीस विकेट अभी तक पूरे टूर्नामेंट में इन्होंने निकाले हैं, तेईस मैचेस खेला है, पच्चीस यहाँ पे अगर आप देखो रन बनाए दोस्तों, लेकिन बल, यहाँ पे बॉलिंग जिस जिस हद तक इन्होंने करा है आप समझ सकते हैं, छत्तीस wicket highest wicket taker bowler साबित हुए अभी तक अपने टीम की तरफ से। दो ओवर तक कंप्लीट गेंदबाजी करते हैं, बहुत ही हार्ड हिटर बॉलर है दोस्तों, आप इनको जरूर पिक करना। बाकी मिनाज खान की बात करेंगे दोस्तों, थर्ड डाउन पे खेलते हुए बाईस मैचेस अभी तक खेले हैं, तीन सौ चौवन रन स्कोर करा, ये एक अच्छा पिक रहने वाला है, इनको आप ट्राई कर सकते हैं। मुर्तजा यमन की बात करेंगे, ये भी राइट हैंडेड बैटिंग करते हुए नजर आएंगे दोस्तों, बाईस मैचेस खेले हैं, यहाँ पे सत्रह विकेट इन्होंने निकाले हैं, ये भी काफी बढ़िया गेंदबाज है। तो इस टीम के यहाँ पे गेंदबाज है ना बहुत अच्छे खासे भरे यहाँ पे पड़े हैं दोस्तों, बहुत ही शानदार बॉलर इनके टीम में आपको देखने को मिलेगा, अच्छे अच्छे बॉलर है, जरूर पिक करना, और मैक्सिमम खिलाड़ियों को इस टीम से आपको पिक करना है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही रिव्यू आपको यहाँ पे बताया था कि क्या करना है, किसके कौन से टीम के कितने खिलाड़ी लेना है। बिल्कुल ये स्ट्रॉन्ग टीम है, इस टीम से आप सात खिलाड़ी को ले सकते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पे सेकंड टीम से चार खिलाड़ी को भी अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। स्कॉट की बात करेंगे, आपको विकेट कीपिंग में नजर आएंगे, सेकंड राउंड का खिलाड़ी है, उन्नीस मैचेस खेले हैं, दो सौ दस रन स्कोर करा, ये भी एक अच्छे बल्लेबाज है, ट्राई कर सकते हैं, जो आपको टॉप पे बल्लेबाजी करते हुए दिख जाएंगे। गुरदीप सिंह की बात करेंगे, देखो लास्ट के जो खिलाड़ी देख रहे हो ना, तीन चार खिलाड़ी, ये सारे के सारे नए हैं, कुछ खास स्टेट्स है नहीं, देख सकते हैं स्टेट्स आपके सामने है।
हालांकि इन्होंने अबू की बात करेंगे तो सत्रह मैचेस खेले, सतहत्तर रन स्कोर करते हुए छह विकेट निकाले हैं। बाकी ये कई मैच यहाँ पे कई मैच फ्लॉप रहने के बाद देखोगे पूरे सीरीज में ओपन करते हुए इन्होंने यहीं पे चालीस रन बनाए दोस्तों। इनको भी ड्रॉप करते हुए चलेंगे क्योंकि खेलने के काफी कम चांसेस है। हाँ, यहाँ पे मोहम्मद हसन खेलते हुए नजर आए हैं, बीस मैचेस खेले हैं, फोर्थ राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए एक सौ तेईस रन अभी तक बनाए दोस्तों। देखो इनका अभी खेलने के बहुत कम चांसेस रहेंगे दोस्तों इस मैच में, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो काफी मैचेस में ये बंदा फ्लॉप रहा है। अब अब्दुल रहमान की बात करेंगे तो यहाँ पे तेईस रन अभी तक पूरे इस टूर्नामेंट में किए हैं, तो इनको भी ड्रॉप करते हुए चलेंगे, कुछ खास स्टेट्स रहा नहीं है। तो ये था कंप्लीट जानकारी इस मैच से रिलेटेड दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं बैटिंग ऑर्डर के साथ सारे खिलाड़ियों का स्टेट्स आपने देखा, यहाँ पे देख सकते हो, और यहाँ पे पिच रिपोर्ट भी आपको देखने को मिला। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि इस वीडियो से आपको काफी कुछ हेल्प मिला होगा इस मैच से रिलेटेड। तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक से हमें काफी मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। और जो भी भाई हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ एक बार वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। बाकी चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक बेहतरीन टीम की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों शुरुआत करेंगे हम लोग सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। एस असिस्टेंट जो कि CYM के टीम की तरफ से बेस्ट रहेगा, टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करेंगे। अभी तक देखोगे पूरे सीरीज में 200 से प्लस इन्होंने स्कोर करा है। मैंने सारे खिलाड़ियों का क्लीन स्टेट्स आपको दिखाया है, जिसने वीडियो को शुरू से देखा होगा उनका रिजल्ट सच्ची में अच्छा होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आपको पता ही होगा जो रिजल्ट जो अच्छा करना चाहते हैं उनको एक ही चीज करना होगा, स्टेट्स को ध्यान से देखना होगा। मैं जो चीज आपको समझाता हूँ स्टार्टिंग से उस पर आपको यहाँ पे फोकस करना है, फिर आपको यहाँ पे एक टीम क्रिएट करना है। और जो मैं यहाँ पे टीम क्रिएट कर रहा हूँ ना, आप इसको फॉलो करते जाना। बस हाँ, एक चीज है कि आपको लास्ट में अगर आपको लगे कि आप थोड़ा सा एक चेंज करके अपने बेहतर और बेहतर बना सकते हो अपने टीम को, तो बिल्कुल आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। मुझे असिस्टेंट बेटर लग रहा है, बहुत ही सुपर खिलाड़ी, इनको ट्राई करते हुए चलेंगे। लेकिन बैटिंग की बात करेंगे तो मैंने चार इंपॉर्टेंट बैट्समैन को अपने टीम में ट्राई कर रखा है। एम रहमान हाई इंपॉर्टेंट है, एम खान को ट्राई करते हुए चलेंगे। डब्ल्यू अली टॉप पे बल्लेबाजी करते हुए पूरी सीरीज में काफी बढ़िया खेला है। एम खान को मैंने कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट बताया था, आपको रीजन पता होगा, टॉप ऑर्डर पे खेलते हैं, बहुत अच्छा खासा स्कोर करा है पूरे सीरीज में। जी शर्मा को लेते हुए चलेंगे, ये बेस्ट पिक रहेगा दोस्तों। लेकिन वहीं अगर बात करेंगे ऑलराउंडर के बारे में, मैंने तीन इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर को अपने टीम में ट्राई कर रखा है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी बेस्ट रहेगा दोस्तों। एम खान भी सुपर ऑप्शन रहने वाला है। जी सिंह को मैं ट्राई कर रहा हूँ। हाँ देखो यहाँ पे पी मिया जो है ना, थोड़ा सा क्रेडिट प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि आपको पता ही होगा कि काफी मैचेस दोनों ही टीम ने खेल चुके हैं, क्रेडिट इशू तो आना ही है, तो आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना होगा। अगर आप एक अलग कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल अपने टीम से अपने टीम से आप बना सकते हैं दोस्तों। बाकी दोस्तों बात करेंगे बॉलिंग के बारे में, तो मैंने तीन इंपॉर्टेंट बॉलर को ले रखा है। एल सिंह टीम के कंप्लीट ओवर बॉलिंग करते हैं, हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर, अभी तक छत्तीस विकेट अपने नाम किए दोस्तों, बहुत ही शानदार गेंदबाज है। एस एल अमीन को मैं ट्राई करूंगा, एन खान भी बेस्ट ऑप्शन रहने वाला। लेकिन एक चीज थोड़ा ध्यान देना कि एम यमन को ट्राई तो करना चाह रहे हैं यमन को, लेकिन ले नहीं पा रहे हैं क्रेडिट प्रॉब्लम की वजह से। थोड़ा सा डिस्टर्बेंस यहाँ पे लगता है दोस्तों, थोड़ा सा दिक्कत आता है इस मैच में। इसी स्टेडियम के जो लास्ट मैच ये चलते हैं रात के, इसमें थोड़ा सा दिक्कत यही आता है कि क्रेडिट इशू देखने को मिलता है। बाकी कैप्टनसी की बात करेंगे तो कैप्टनसी के लिए मुझे ये बेस्ट लग रहा है, वाइस कैप्टनसी के लिए आपके पास ऑप्शन है, एम खान को ट्राई कर सकते हैं, जी सिंह के साथ भी जा सकते हैं, या फिर एल सिंह, जैसे कि आपको पता ही होगा दो तीन विकेट एक एक मैचेस में निकाल रहे हैं, तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन रहेगा।
दोस्तों आप इस टीम को फिलहाल सेव करके रख लो। यहाँ पे अगर कोई भी चेंजेस होता है तो मैं आपको फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में मिल जाएगा। तो आप लोग जल्दी से क्लिक करके ज्वाइन कर लें। बाकी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।